नमस्कार, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज के इस क्लास में हम लोग सीखेंगे वर्ग पाँच के गणित के dashmlav bhinn पाठ को। पिछले कक्षा में या क्लास में हमने समतुल्य भिन्न के बारे में या समतुल्य भिन्न की अवधारणा को जाना था। आज उसी क्रम में अगला जो टॉपिक है हमारा dashmlav bhinn। तो समतुल्य भिन्न में हमने सीखा था एक बटा दो का समतुल्य भिन्न, ये ऐसे निकालते हैं, एक बटा दो गुना दो बटा दो बराबर दो बटे चार, इस तरह से निकालते हैं। ये गुना करते जाते हैं। और अगर हम ये दो बटा दो की जगह अगर हम पांच बटा पांच करते हैं तो ये हो जाएगा पांच बटा दस। और फिर इसी को अगर हम एक बटा दो को अगर हम पचास बटा पचास से करते हैं तो ये हो जाएगा पचास बटा सौ। इसी तरह से दो बटा दो पांच को अगर हम दस बटा दस इससे करते हैं तो ये हो जाएगा बीस बटा पचास। फिर दो बटे पांच को अगर हम बीस से गुना करते हैं, बीस बटा बीस से, तो ये चालीस बटा एक सौ। तो ये जो समतुल्य भिन्न हमारे एक बटा दो और दो बटे पांच के आए, ये क्या आए, पांच बटे दस, पचास बटे सौ, यहाँ बीस बटा पचास, चालीस बटा सौ। तो ये जो हमारे भिन्न हैं पाँच बटा दस, पचास बटा सौ, बीस बटा पचास चालीस बटा एक सौ। इस तरह के भिन्न को हम dashmlav bhinn कहते हैं। इसकी विशेषता क्या है? इसके जो हर हैं वो दस के गुणज हैं। ये दस है, ये भी दस का गुणज है, ये भी दस का गुणज है, ये भी दस का गुणज है। अर्थात जिन भिन्नों के, के हर, जिन भिन्नों, भिन्नों के हर दस के गुणज में होते हैं उन्हें dashmlav bhinn कहते हैं। अब हम देखेंगे कि इस तरह के जो dashmlav bhinn होते हैं इन्हें हम दशमलव में कैसे व्यक्त करते हैं। पहला उदाहरण हमने लिया है पांच बटा दस, तो इसे हम व्यक्त करेंगे शून्य दशमलव पांच, शून्य दशमलव पांच। ये दूसरा है बीस बटा सौ, तो इसे हम व्यक्त करेंगे शून्य दशमलव दो। और ये पचास बटा सौ, ये हो जाएगा शून्य दशमलव पांच। और अगर ये पांच बटा सौ रहे तो शून्य दशमलव शून्य पांच। तो इसका तरीका ये है, जो ट्रिक है, हम देखते हैं कितने शून्य हैं। एक शून्य है तो इस, अ, पांच से एक अंक पहले, इससे एक अंक पहले हम दशमलव लगाते हैं। यहां दो शून्य है तो यहां से हम एक दो यहां लगाते हैं। तो ये दशमलव दो या दशमलव शून्य, दो शून्य दोनों एक ही चीज है, इसलिए हम इसे दशमलव दो लिखते हैं। ठीक इसी तरह से ये पचास बटा सौ का ही हो गया और पांच बटा सौ, तो यहां दो शून्य है तो हम पांच से दो अंक बाईं ओर दशमलव लगाते हैं। तो यहां पांच लिखा, इसके बाद और अंक नहीं है तो इसलिए हमने एक शून्य लगाया और पांच शून्य दशमलव। और इसे हम पढ़ते हैं कैसे, शून्य दशमलव शून्य पांच, शून्य दशमलव पांच, शून्य दशमलव दो, शून्य दशमलव पांच। और एक हम लिख रहे हैं, अ, शून्य दशमलव, इसे हम कैसे पढ़ेंगे, शून्य दशमलव दो पांच। गौर करेंगे, इसे हम शून्य दशमलव पच्चीस नहीं पढ़ेंगे, शून्य दशमलव दो पांच।
अब हम देखेंगे दशमलव संख्या को भिन्न में कैसे लिखते हैं। एक हमारा उदाहरण है शून्य दशमलव तीन, अर्थात इसका अर्थ हो गया दस का तीन भाग, दस में तीन। जीरो दशमलव तीन का अर्थ हो गया ये दस में तीन, और ये जीरो दशमलव शून्य एक इसका अर्थ हो गया एक बटा सौ, अर्थात सौ का एक भाग। इसी तरह से अगर हम लेते हैं शून्य दशमलव तीन नौ तो ये हो जाएगा उनचालीस बटा एक सौ। अब जो ट्रिक है वो क्या है, यहां दशमलव तीन था तो यहां तीन हमने लिखा और दशमलव के बाद कितने अंक हैं, एक, तो हमने एक के बाद एक शून्य बैठाया। यहां हम देख रहे हैं एक शून्य एक यानी एक, एक बटा, अब बटा में हर में हम रखते हैं एक पर उतने शून्य जितना दशमलव के बाद अंक है। यहां दशमलव के बाद दो अंक है, एक दो, इसलिए यहां हमने दो शून्य बैठाया, तो ये हो गया एक बटा सौ। यहां दशमलव तीन नौ अर्थात उनचालीस बटा सौ, दशमलव के बाद दो अंक थे इसलिए एक के बाद हमने दो शून्य लगाया। आओ बांटे। अब हम लोग हमेशा कुछ इस तरह की हमारे पास समस्याएं आती हैं कि कुछ चीज़ है, केक है या कुछ और चीज़ है, इसे बांटना होता है। तो देखिए किस तरह से बांटते हैं। एक चित्र के माध्यम से इसे हम समझते हैं। एक चित्र ये है और इसे चार भाग में हमने बांटा है और इसका एक भाग हमने लाल रंग से रंगा हुआ है। तो ये रंगा हुआ भाग, रंगा हुआ भाग कितना हो गया, क्योंकि हमने चार हिस्से में बांटा था तो ये हर में चार और रंगा हुआ एक था, चार में एक हिस्सा, तो ये एक बटा चार। तो रंगा हुआ भाग हो गया एक बटा चार। अब बिना रंगा हुआ, बिना रंगा हुआ भाग, तो हमने चार हिस्सा किया था, तो कितना भाग नहीं रंगा, तो वो एक दो तीन, तो रंगा हुआ भाग हमारा एक बटा चार हुआ और बिना रंगा हुआ भाग तीन बटा चार। अर्थात इसे हम इस तरफ से भी लिख सकते थे, एक पूरा भाग एक हो गया और इसमें से हमने एक बटा चार घटा दिया या हटा दिया, तो हमारा बच गया क्या, तीन बटा चार। तो ये हमने जाना कि किस तरह से हम लोग बांटते हैं। एक और समस्या पर हम विचार करते हैं, कौन बड़ा है, एक बटा दो या एक बटा तीन। फिर से इसे हम चित्र के माध्यम से देखते हैं। यह है एक बटा दो और ये एक बटा तीन, अर्थात हमने दो भाग किया इसका और इसका एक भाग हमने रंगा है। यहां इस चित्र का या इस वृत्त का हमने तीन भाग किया और एक भाग रंगा है। तो स्पष्ट रूप से हम ये देख रहे हैं कि ये हमारा बड़ा है और ये छोटा है। तो इसे हम इस तरह से लिखते हैं, एक बटा दो बड़ा है, एक बटा तीन छोटा। इस समस्या से हमें एक पैटर्न मिल रहा है। हम देख रहे हैं कि इन दोनों संख्याओं में, इन दोनों भिन्नों में हर अलग है, लेकिन अंश दोनों का एक ही है। फिर से ये जो हमारा भिन्न है एक बटा दो और एक बटा तीन, यहां क्या है, अंश एक ही है और हर अलग है। तो हम क्या पा रहे हैं, ऐसी स्थिति में जो हर छोटा है या कम है वही बड़ी संख्या है। अगर अंश समान है और हर जिसका छोटा है वो बड़ी संख्या होती है। तो इस तरह से ये हमारा एक पैटर्न मिल गया है। अगर हम दूसरा उदाहरण और कुछ देखें कि एक बटा पाँच, एक बटा सात, एक बटा दो, एक बटा चार, तो आप क्या बता सकते हैं इसमें सबसे छोटी कौन सी होगी, कौन सी संख्या या भिन्न होगा। यहां देख रहे हैं कि सभी के अंश समान हैं किंतु हर सभी के अलग हैं। तो सबसे छोटी कौन सी होगी, जिसका हर सबसे बड़ा होगा। तो अर्थात इसमें सबसे छोटी संख्या या सबसे छोटा भिन्न हो गया एक बटा सात। इससे फिर इससे थोड़ा बड़ा ये कौन हो जाएगा, एक बटा पांच, इससे थोड़ा और एक बटा चार, और इससे बड़ा एक बटा दो। अर्थात इन भिन्नों में या इन संख्याओं में सबसे बड़ा भिन्न हमारा कौन सा है, एक बटा दो, और सबसे छोटा है एक बटा सात। इसे हम कह सकते हैं कि इसका बढ़ते क्रम है।
आज जो हमने ये टॉपिक देखा dashmlav bhinn, मुझे पूरी आशा है कि इसकी अवधारणा, इसकी समझ आपको बिल्कुल स्पष्ट हो गई होगी। अब आप अपने अभ्यास, अपने पुस्तक के जो अभ्यास के प्रश्न हैं उसे बनाएं और कहीं दिक्कत होती है तो अपने शिक्षक से सहायता लें। धन्यवाद।